हेलो एवरीवन, आज है 28 अगस्त और आज इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं JP Power के बारे में। अट्ठारह रुपए का शेयर है, एक परसेंट की गिरावट है एक महीने में। अगर आप देखो तो ग्राफ इंटरेस्टिंग है, पहले गिरावट आई थी, तेज़ी आई, लेकिन फिर से वहां पर अभी देखो तो लगातार ये गिर रहा है। पिछले एक हफ्ते में लगातार यहाँ पर गिरावट हमें देखने को मिली, हल्की ही सही, छोटी ही सही, लेकिन गिरावट ज़रूर है। बात करेंगे वीडियो में इसके बारे में, लेकिन उससे पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ अभी इसे सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आगे भी बहुत सारे वीडियोस हैं जो आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेंगे। तो JP Power अट्ठारह रुपये का शेयर, सात परसेंट की गिरावट एक महीने में है, और लेकिन एक साल में देखो तो खूब पैसा बना है, एक सौ बाईस परसेंट की तेज़ी, लेकिन हालांकि एक झटके में तेज़ी आई यहाँ पर ज़रूर थी, लेकिन तेईस रुपये से जो गिरावट यहाँ पर आई पंद्रह रुपये तक लगातार गिरा, उसके बाद तेज़ी आई, और अभी अगर आप देखोगे तो ये एक रेंज में अटका है। ये बीस रुपये से लेकर सत्रह रुपये की रेंज में अटका है। ये जब भी नीचे जाता है तेज़ी आती है, जब भी थोड़ा बहुत ऊपर जाता है गिरावट यहाँ पर देखने को मिल जाती है। और मुझे लगता है कि अभी भी ये कुछ और टाइम तक इसी रेंज में अटक सकता है। एटलीस्ट मैं तो मानता हूँ कि दिवाली तक तो अटकेगा ही अटकेगा, दिसंबर तक तो ये इसी रेंज में आपको देखने को मिल सकता है। उसके बाद का जो भी होगा वो हम बात करेंगे, लेकिन अभी शॉर्ट टर्म के लिए मैं कोई बहुत इमीडिएट बड़ी तेज़ी यहाँ पर एक्सपेक्ट अभी के लिए तो नहीं कर रहा हूँ। हालांकि पाँच साल में देखो तो भाई साहब बहुत बेहतरीन रफ्तार पकड़ी, ग्यारह सौ परसेंट की तेज़ी है। कोविड के टाइम पर ये शेयर पचास पैसे का था, बड़ी रफ्तार आई, फिर गिरावट के साथ लंबे समय तक कंसोलिडेट किया था। अगर आप देखो यहाँ पर जब एक झटके में चार रुपये से बढ़कर ये दस रुपये पर गया था, उसके बाद गिरावट आई थी और लंबे समय तक लंबे समय तक ये आठ और पाँच रुपये की रेंज में अटका था। दो हज़ार पूरा एक साल ये रहा था इस रेंज में, पूरा एक साल, उससे भी ज़्यादा कह लो यहाँ पर ये रहा था, डेढ़ साल रहा था ये ऑलमोस्ट इसी रेंज में। उसके बाद तेज़ी आई थी। और अभी तो भैया ये इस रेंज में जो अभी हमें देखने को मिल रहा है वो तो अभी मुश्किल से मुश्किल दो तीन महीनों की रेंज है, आगे और ये बड़ी रेंज आपको देखने को मिलेगी, इसी रेंज में अटक सकता है ये अगर बाज़ार अच्छा रहा तो ठीक है। अगर बाज़ार में गिरावट वाला बाज़ार रहा तब शायद थोड़ी सी और फर्दर डिक्लाइन भी देखने को मिले, क्योंकि मुझे लगता है कि देखो बाज़ार में गिरावट एक्सपेक्टेड रहेगी, स्पेसिफिकली दिवाली के बाद जो फेस्टिवल सीजन, हालांकि उससे पहले भी थोड़ी बहुत करेक्शन हमें देखने को मिल सकती है, उसके बाद तेज़ी भी आ जाएगी फेस्टिवल सीजन के दौरान, लेकिन जैसे ही फेस्टिवल सीजन ख़त्म होगा, दिवाली ख़त्म होगी, मुझे लगता है कि एक बड़ी गिरावट से बाज़ार गुजरने वाला है। अगेन ये मेरा अजम्पशन है, मैं गलत भी हो सकता हूँ यहाँ पर। और जहाँ तक वॉल्यूम्स देखें तो दो करोड़ से भी ज़्यादा के शेयर्स यहाँ पर ट्रेड होते नजर आए, दो करोड़ से भी ज़्यादा के आज। कंपनी का जो मार्केट कैप है वो बारह हज़ार तीन सौ करोड़ के आसपास देखने को मिल रहा है। और जहाँ तक बात करी जाए इसको लेकर तो according to money control user hundred percent लोग कह रहे हैं खरीदारी करो। मुझे लगता है कि यहाँ पर अभी मौके नहीं है, हालांकि लोअर लेवल पर मौके ज़रूर बनेंगे, ठीक है, लोअर लेवल पर अगर ये गिरता है नीचे की तरफ तब मौके ज़रूर बनेंगे, लेकिन अभी जो प्रेजेंट सिनेरियो है, जैसा इसका चार्ट पैटर्न लग रहा है, कोई उतना बड़ा तेज़ी में अभी एक्सपेक्ट यहाँ पर नहीं कर रहा हूँ। हालांकि पिछले कुछ क्वार्टर में परफॉर्मेंस काफ़ी अच्छा है इसके, उसमें कोई शक नहीं है, परफॉर्मेंस काफ़ी अच्छा है और हो सकता है कि लॉन्ग टर्म में अच्छा भी परफॉर्म कर जाइए, लेकिन अभी जो का जो शॉर्ट टर्म का चार्ट पैटर्न है वो थोड़ा बहुत डाउनग्रेड दिखा रहा है और एक ही रेंज में अटकता हुआ नज़र आ रहा है। जब तक वो रेंज टूटता नहीं है, या तो लोअर लेवल के ऊपर या फिर अपर लेवल के ऊपर, तब तक यहाँ पर जल्दबाजी मत करो। और जहाँ तक इस कंपनी में अगर आप देखोगे तो देखो डिविडेंड तो भूल जाओगे आपको ये पे करेगा। हालांकि पिछले कुछ क्वार्टर में पैसा ज़रूर कमा है, लेकिन टाइम लगेगा इसको डिविडेंड पे आउट करने में, अगर लगातार ये अच्छे परफॉर्म करता है तो। कहीं ऐसा ना हो कि एक दो क्वार्टर में अच्छा परफॉर्म कर दिया, बाद में फिर से लॉस दिखाना शुरू कर दिया, क्योंकि ऐसा बीच में कर चुका है, ये बीच में ऐसा कर चुका है कि दो दो तीन क्वार्टर अच्छे आ गए, बाद में लॉस रिपोर्ट कर दिया इन्होंने। और जहाँ तक वैल्यूएशन की बात करें, दस का पी है इसका, जो कि आपको सस्ता लग सकता है, सेक्टर पी चौबीस का है। लेकिन जेपी ग्रुप जो है वो खुद एक दिक्कतों से गुजर रहा है। हालांकि जेपी ग्रुप में JP Power कंपनी ही मुझे लगती है कि थोड़ी बहुत सही कर रही है, वरना जेपी एसोसिएट तो दिवालिया होने की कगार पर है वो। JP Power जो है जिसकी हम बात कर रहे हैं, अभी पूरा फोकस उस ग्रुप का इसी के ऊपर है। हालांकि कोई भी एनालिस्ट यहाँ पर रिकमेंड नहीं कर रहा है, मैं भी नहीं करूँगा। जहाँ तक फिनेंशियल देखें तो जैसे कि मैंने कहा लास्ट क्वार्टर के नंबर जो है, जो लास्ट दो तीन क्वार्टर के नंबर रहे वो अच्छे रहे इसके लिए। जैसे कि दिसंबर में दो हज़ार दो सौ तेरह करोड़ का रेवेन्यू था और एक सौ बहत्तर करोड़ का प्रॉफिट था। मार्च में भले ही रेवेन्यू कम हो गया, एक हज़ार एक सौ पैंसठ करोड़ रहा, एक हज़ार आठ सौ पैंसठ करोड़ रहा, लेकिन रेवेन्यू लेकिन जो प्रॉफिट था वो पाँच सौ अठासी करोड़ का हो गया। बाद में रेवेन्यू और कम हो गया, लेकिन प्रॉफिट भी कम हुआ यहाँ पर। तो देखा जाए तो पिछले तीन क्वार्टर में एटलीस्ट इनका जो रेवेन्यू है वो थोड़ा सा सही रहा, लेकिन उससे ज़्यादा अच्छा रहे इनके प्रॉफिट्स। हालांकि रेवेन्यू का भी बढ़ना यहाँ पर ज़रूरी है, जो पिछले दो क्वार्टर में रेवेन्यू कम हुआ है वैसा भी नहीं होना चाहिए। और जहाँ तक बात करी जाए कि जैसे कि मैंने कहा कि ये ऐसा करता है कि कुछ क्वार्टर अच्छे आ जाते हैं, जैसे कि दो हज़ार बाईस में जून क्वार्टर में इनका प्रॉफिट था दो सौ चालीस करोड़ का, रेवेन्यू एक हज़ार आठ सौ करोड़ का था, ठीक है, अच्छा था, लगेगा भाई साहब चीज़ें बदल गई। सितंबर में हालांकि रेवेन्यू कम हुआ, पंद्रह सौ करोड़ का रेवेन्यू हुआ और पचहत्तर करोड़ का प्रॉफिट रहा, लेकिन फिर भी प्रॉफिटेबल कंपनी आप कह सकते हो। लेकिन बाद में दिसंबर में क्या हुआ, रेवेन्यू भैया बहुत कम हो गया, सिर्फ बारह सौ करोड़ का रह गया और लॉस हो गया दो सौ अट्ठारह करोड़ का। उसके बाद देखो तो यहाँ पर एक और क्वार्टर आया, यहाँ पर लॉस वाला, रेवेन्यू थोड़ा सा बढ़ गया यहाँ पर, लेकिन लॉस रहा अगेन, वापस जून में प्रॉफिट कर दिया इन्होंने। तो देखा जाए तो पिछले पाँच क्वार्टर से ये प्रॉफिटेबल है। एक सौ नब्बे करोड़ जून में कमाया, अट्ठासी सिक्सटी एट करोड़ सितंबर में कमाया, एक सौ बहत्तर करोड़ इन्होंने दिसंबर में कराया, मतलब कमाया, पाँच सौ अट्ठासी करोड़ मार्च में कमा, इसने कमाया, प्रॉफिट करा, जून में तकरीबन साढ़े तीन सौ करोड़। तो पिछले पाँच क्वार्टर इनके लिए अच्छे रहे यहाँ पर। और अगेन अभी नेक्स्ट क्वार्टर देखना इंपॉर्टेंट रहने वाला है, आने वाले दो तीन क्वार्टर और इंपॉर्टेंट रहेंगे इनके लिए कि रेवेन्यू में ग्रोथ आ रहा है कि नहीं, और जो प्रॉफिट दिखाया है कहीं ऐसा ना हो कि भैया वापस से लॉस दिखाना शुरू कर दें। लेकिन मैं उम्मीद तो करूँगा कि देखो चीज़ें अच्छी ही हो इसके लिए। जहाँ तक शेयर होल्डिंग के बारे में देखें तो प्रमोटर की होल्डिंग ट्वेंटी फोर परसेंट की है, उनमें से भी प्रमोटर की 19 परसेंट की होल्डिंग गिरवी पड़ी हुई है। 0.17 परसेंट की होल्डिंग म्यूचुअल फंड के पास है, डोमेस्टिक इंस्टीट्यूशन 18.09 परसेंट पर है। एफ आई यहाँ पर seven point fifty seven, seven point fifty nine percent का स्टेक जो है वो एफ आई के पास है और एफ आई ने जम के खरीदारी करी। अगर आप देखो यहाँ पर 6.06% से खरीदारी 7.59 पर आए हैं। रिटेल और अदर के मिलाकर 50.14% की होल्डिंग है, जिनमें से 20.55% जो है वो रिटेल इन्वेस्टर के पास है। अदर पार्टीज 29.59% का स्टेक लेकर बैठे हैं। ओवरऑल अगर बात करूं मैं JP Power को लेकर तो अगेन कंपनी जो है वो ख़राब नहीं है। कंपनी ने पिछले पाँच क्वार्टर में अच्छा परफॉर्म करा है और यही वजह भी है कि शेयर में भी हमें उस तरीके की तेज़ी देखने को मिली है यहाँ पर। लेकिन एक प्रॉफिट टेकिंग हर बार यहाँ पर हमने देखी ज़रूर है और अभी अगर आप देखोगे तो एक बड़ी रफ्तार दिखाने के बाद ये अटका है एक रेंज में। आप देखो यहाँ पर तो वो अप्रैल महीने से वो इसी रेंज में अटका है, बीस रुपये और सत्रह रुपये की रेंज में अटका है। जाता है सत्रह की रेंज में बाइंग आ जाती है, बीस के ऊपर मतलब उन्नीस बीस के लेवल में जाने की कोशिश करता है, गिरावट हमें देखने को मिल जाती है। और मुझे लगता है कि आगे भी और कुछ और टाइम के लिए आपको ग्राफ ऐसा ही देखने को मिल सकता है, इसी तरीके की गिरावट आपको देखने को मिल सकती है, तेज़ी देखने को मिल सकती है। मतलब कोई बहुत बड़ा मोमेंटम मुझे नहीं लगता कि यहाँ पर क्रिएट होगा। स्पेसिफिकली आने वाला जो टाइम होगा बाज़ार का वो अप्स एंड डाउन थोड़ा ज़रूर रहने वाला है। थोड़ी बहुत गिरावट देखने को मिलेगी अभी अगले महीने, ठीक है, इस महीने के एंड में या फिर अगले महीने। और उसके बाद जब होगा यहाँ पर कि जब त्यौहार का माहौल शुरू होगा तब थोड़ी बहुत तेज़ी आ जाएगी, रिकवरी आएगी वापस। जैसे ही फेस्टिवल ख़त्म होंगे मुझे लगता है कि गिरावट आपको देखने को मिलेगी और तब शायद यहाँ पर ये और फर्दर डिक्लाइन भी दिखा दे। अभी अप्स एंड डाउन्स यहाँ पर ज़रूर रहने वाले, मेरे हिसाब से दूर बैठो तमाशा देखो, जिसके पास है वो होल्ड कर सकता है। लेकिन हाँ, यहाँ पर सत्रह रुपये का जो लेवल है उसको स्टॉप लॉस लगा के चलिएगा, क्योंकि अगर एक बार वो टूटा तो नीचे और करेक्शन भी देखने को मिलेंगे यहाँ पर। और अगर बीस रुपये का लेवल तोड़ दिया तो नेक्स्ट तेईस रुपये तक के भी लेवल दिखा सकते हो। तो रेंज में अटका है ये, ठीक है, इस रेंज से इसका निकलना ज़रूरी है। देखते हैं कि निकल पाता है कि नहीं। नज़र रखिए इस कंपनी के ऊपर। अगेन ये मेरा पर्सनल ओपिनियन है, कोई भी इन्वेस्टमेंट एडवाइस नहीं है। इसके अलावा एक और कंपनी है, ठीक है, इसी ग्रुप की है और वो भैया दिक्कतों से जूझ रही है, दिवालिया होने के कगार पर है, और वो है जयप्रकाश एसोसिएट, ठीक है। ये अगर आप देखोगे तो भाई साहब यहाँ पर जो ट्रेडिंग हो रही है वो भी बहुत कम हो रही है। यहाँ पर देखो हफ्ते में एक बार ट्रेडिंग यहाँ पर हो रही है अभी, अभी अगर आप देखोगे तो, और काफ़ी ज़्यादा ख़राब चार्ट पैटर्न मैं कहूँगा यहाँ पर। और अगर आप चाहते हैं कि मैं इसके ऊपर भी एक डिटेल वीडियो बनाऊँ तो कमेंट में इसका नाम लिखिएगा। जितनी ज़्यादा कमेंट आएगी उतना ही जल्दी वीडियो का वीडियो को यहीं पे एंड करता हूँ। पसंद आओ तो लाइक करो, शेयर करें। चैनल पर अगर पहली बार है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें। और जयप्रकाश एसोसिएट के बारे में आप क्या सोचते हैं वो भी आप मुझे कमेंट में लिख के बता सकते हैं। इवन JP Power के बारे में क्या सोचते हैं वो भी कमेंट में लिख के ज़रूर बताइएगा। Thank you.